Hey guys, welcome back to my YouTube channel Baby Health Guide दोस्तों गुड के सेवन के बारे में हम सबी जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये बच्चों के लिए कितना फाइदे मन्द है? अगर नहीं तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सर्दी के मोसम में बच्चों को गुड खिलाने से कितने फाइदे मिलते हैं तो चलिए जानते हैं नमबर एक एनीमिया से बचा दोस्तों गुड आईरन का बहुत अच्छा सोर्स है बच्चों को एनीमिया से बचाने के लिए गुड का सेवन फाइद मन्द होता है गुड को अगर चने के साथ मिला कर खाया जाए तो गुड की गुण वर्ता और बढ़ जाती है गुड रोज खाने से खून की सफाई होती है ये खून में हीमो ग्लोबिन के स्तर को बढ़ाता है साथी रोग प्रती रोधर शम्ता को भी बढ़ाता है और खून से जुड़ी समस्याओं से बच्चों की हल्प करता है दोस्तो गुड की तासीर गरम होती है इसलिए जुखाम और कफ में ये फाइद मन्द है इसमें मुझूद फासफोरस कफ को संतूलित करने में भी साहायक माना जाता है सरदी के दिनों में गुड अद्रक और तुलसी के पत्तों का काड़ा बना कर पिलाने से बच्चों को ठंड नहीं लगती है और उन्हें ठंड से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होती है दोस्तों गुड मिनरल कैल्शियम और फासफोरस का अच्छा सोर्स बना जाता है ये पौशक तत्व बच्चों की हड्यों को मजबूत बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी होते हैं साथी इससे कोशिकाओं का अच्छा निर्मान होता है बच्चों के आहार में गुड को शामिल करने से उनकी हड्यों मजबूत बनी रहती है आप एक गिलास दूद में गुड डाल कर बच्चों को जरूर पिलाएं दोस्तों अगर आपका बच्चा कबज की समस्या से परिशान है तो रात में खाना खाने के बाद एक टुकड़ा गुड उन्हें जरूर खिला दे ऐसा करने से कबज की समस्या दूर हो जाएगी गुड पाचन किर्या को ठीक रखता है इससे खून साफ होता है और मेटाबोलीजम ठीक रहता है रोजाना एक किलास पानी या दूद के साथ थोड़ा सा गुड लेने से पेट को ठंड़क मिलती है गुड खाने के बाद हमें ये सारी समस्या दूर हो जाती है इसलिए आप बच्चे को गुड का सेवन जरूर कराएं तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ मेरी ये चान करें आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाई